Hello friend, this is Preeti and welcome to RPCLASSES। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.3 का फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें कहता है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। ठीक है, इससे पहले हमने अपने 3.2 में ग्राफिया विधि से हल किया था, ये है प्रतिस्थापन विधि। ऐसे ऐसे जब हमारी एक्सरसाइज चलेंगी ये, उसमें हमारी अलग अलग विधियां हैं, ठीक है, जिनसे हम दो समीकरणों में से एक्स और वाई का मान निकालते हैं। ठीक है, ग्राफिया विधियों, ग्राफी विधि जो हमने पीछे की थी उसमें थोड़ी बहुत कमियाँ थी, ठीक है, जिसकी वजह से हमें क्या जो एक्स और वाई की वैल्यू निकालते थे, एक्स और वाई का मान निकालते थे, उसमें क्या है कुछ गलतियां होने के चांसेस थे। ठीक है, इसलिए ये विधि है कौन सी, प्रतिस्थापन विधि। इसमें क्या है, दो समीकरण दी गई है हमारी, प्रतिस्थापन यानी क्या एक दूसरे के अंदर, यानी कि समीकरणों में एक दूसरे के अंदर मान रख के हमें x और y के मान निकालने हैं। ठीक है, उसका क्या तरीका है, सबसे पहले हमें जो दो समीकरण दी गई हैं इनके हम नाम रख लेते हैं। इसका समीकरण नंबर वन नाम रखा हमने और इसका रखा हमने समीकरण नंबर टू। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ से x का या फिर y का मान निकालना है। कोई भी हम समीकरण उठा लें, ठीक है, या तो समीकरण एक का प्रयोग करके या फिर समीकरण दो का प्रयोग करके हमें या तो x का मान लेना है या फिर y का मान लेना है। ठीक है, हम उठाएंगे समीकरण एक। ठीक है, लिखेंगे यहाँ की समीकरण, समीकरण एक से हमारे पास क्या आता है, समीकरण एक हमारे पास ये है x प्लस वाई बराबर क्या है चौदह। ठीक है, हमें x का मान निकालना है यहाँ। ठीक है, अगर हमें x का मान निकालना है तो x के साथ जो भी दिया गया है उसको हम दूसरी साइड भेज देते हैं। ठीक है, हमने रखा है यहाँ x बराबर y को हम इस साइड लेके आ गए। ठीक है, 14 माइनस के y। ठीक है, ये हमारा आया, इसको हम नाम देते हैं हमारा समीकरण नंबर तीन। ठीक है, ये नाम दे दिया हमने क्या, समीकरण नंबर तीन। अब इस समीकरण को यानी कि इस x के मान को हम किस में रखेंगे, समीकरण नंबर दो में। ठीक है, सबसे पहले हमने समीकरण नंबर एक उठाई, उसमें से हमने x का मान निकाल दिया, जो हमारी समीकरण ये बनी इसको हमने दे दिया समीकरण नंबर तीन नाम। ठीक है, अब जो ये x का मान आया उसका करेंगे हम प्रयोग किसमें, ठीक है, समीकरण नंबर दो में। लिखेंगे हम कि x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर। ठीक है, x का मान जब हमने समीकरण दो में रखा तो हमारा क्या आया, ये है हमारी समीकरण दो। यहाँ x, x की जगह क्या रखेंगे, चौदह माइनस के y रखा हमने, चौदह माइनस के y और साथ में क्या है माइनस के y। ठीक है, बराबर क्या है चार। ठीक है, यहाँ क्या आया चौदह माइनस के y माइनस के y, यानी कि एक y, यहाँ भी एक y है, एक और एक कितना हुआ दो, माइनस के दो y बराबर क्या है चार। ठीक है, अब इस y का हमें मान निकालना है, इस y के साथ एक तो ये दो है, एक ये चौदह है। ठीक है, इन दोनों को हम बराबर से इस साइड लेके आएंगे ताकि हमारा किसका y का मान निकल जाए। यहाँ आएगा माइनस के दो वाई, चौदह को इस साइड भेजा, चार, ये चौदह किसका है, प्लस का, इधर आके किसका हो जाएगा माइनस का, माइनस के दो वाई बराबर माइनस के दस, चौदह में से चार गए कितना दस, माइनस से माइनस कैंसिल, दो एक कम दो, दो पंजे दस, यानी वाई का मान हमारे पास क्या आया पाँच। अब इस वाई का मान पाँच हम कौन सी समीकरण में रखेंगे, समीकरण नंबर तीन में, ठीक है, क्योंकि हमारे पास y का मान आ चुका है। अब हमें x का मान निकालना है। x का मान हम यहाँ से बिल्कुल इजीली निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ x बराबर ये दिया हुआ है, ठीक है। इसका मतलब हम यहाँ लिखेंगे कि y बराबर पाँच समीकरण तीन में रखने पर, ठीक है, समीकरण तीन में हमने y बराबर पाँच रखा, क्या आया हमारा x बराबर चौदह माइनस में y का मान कितना है पाँच, यानी x बराबर नौ, ठीक है, x बराबर नौ। आगे हमारे पास दो वैल्यू किसकी, x बराबर नौ और y बराबर पाँच, ठीक है। ये है हमारे पास सेकंड क्वेश्चन, इसमें हम नाम दे देंगे, ये समीकरण एक है, ये समीकरण दो है, ठीक है। यहाँ हमने x y देखा है अब तक, ठीक है, x होता है यहाँ y होता है, लेकिन यहाँ दे दिया इन्होंने s और t, तो घबराने की कोई बात नहीं क्योंकि हमें क्या ध्यान देना है, ये चर है, ठीक है, चर में कुछ भी आ सकता है, s आ सकता है, t आ सकता है, x y u v कुछ भी आ सकता है, ठीक है। हमें मेन क्या निकालना है, हमें इनकी वैल्यूज निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास दो समीकरण दी गई है, ये समीकरण हमें सिंपल दिख रही है लेकिन ये सिंपल नहीं दिख रही, इसको हम सबसे पहले सिंपल बनाएंगे। इनका क्या करेंगे, हम एलसीएम लेंगे। ये तीन है, ये दो है, यानी इनका एलसीएम क्या आया छः, ठीक है। तीन दूनी क्या हुआ छः, यानी कि यहाँ आया दो एस प्लस में दो तिया कितना है छः, यानी यहाँ आया तीन टी बराबर में क्या है छः, ठीक है। इस छः को इधर इससे गुणा किया तो हमारा क्या आया दो एस प्लस में तीन टी बराबर छिक्कम छिक्कम कितना हुआ छत्तीस, ठीक है, ये कितना आया छत्तीस, तो इसका मतलब इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर तीन, ठीक है। मेन हमें क्या है, एक समीकरण ये है, एक समीकरण ये है, ठीक है। ये जो दूसरी समीकरण थी इसी को ठीक करके हमने ये बनाया। तो अब हमारे पास दो समीकरण आई, एक तो पहली ये है और एक ये तीसरी, ठीक है। इनका प्रयोग करके हमें एस का और टी का मान निकालना है। तो सबसे पहले हम जो हमारी सिंपल सी समीकरण है, हमें हमें कौन सी दिख रही है, s माइनस टी बराबर तीन, ये सिंपल समीकरण हमें दिख रही है क्योंकि इसके साथ क्या है दो लगा हुआ है, इसके साथ क्या तीन लगा हुआ है, यहाँ क्या है s के साथ एक लगा हुआ है, यानी इसका मान निकालना आसान है। ये बात नहीं कि अगर इसके इसका ही प्रयोग करके हम s का या टी का मान निकाल के फिर दूसरी के अंदर रखेंगे तो हमारी वैल्यू गलत आ जाएगी, गलत नहीं आएगी। हम सिर्फ इसलिए देखते हैं ताकि हमारा जो कैलकुलेशन है वो आसानी से हो जाए, ठीक है। तो अब ये पहली समीकरण हमने उठाई और इसको रखा हमने, लिखेंगे हम समीकरण एक से, ठीक है। समीकरण एक क्या है, s माइनस टी बराबर तीन, यहाँ से हम s का मान निकालेंगे, s बराबर तीन प्लस टी, ठीक है। ये आया समीकरण s का मान और इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर चार, ठीक है। जो जो हमारे पास आता जाए उसको हमने नाम दे देना है समीकरणों के, ठीक है। अब हमारे पास ये आया, इसका मान हम इस समीकरण में रखेंगे तीसरी में, तो लिखेंगे कि s का मान S का मान समीकरण तीन में रखने पर, s का मान जब हमने समीकरण तीन में रखा तो हमारा क्या आया, दो, s की जगह क्या रखना है, तीन प्लस टी प्लस में तीन टी बराबर कितना है, छत्तीस। इसको अंदर मल्टीप्लाई किया तीन दूनी छः, इसको अंदर किया दो टी प्लस तीन टी बराबर कितना आया, छत्तीस। ये क्या हुआ, छः प्लस तीन और दो कितना, पाँच टी बराबर कितना आया, छत्तीस। ठीक है, पाँच टी को हमने रखा यहीं, पाँच टी बराबर ये छः को इधर लेके आए, छत्तीस माइनस में छः। ठीक है, पाँच टी इधर ही रहा, वहाँ बन गया तीस, छत्तीस में से छः गए तीस, टी बराबर पाँच उधर गया, तीस बटे पाँच, पाँच के तीस, यानी टी का मान कितना आया, छः। अब हम इस टी का मान जब इसमें रखेंगे समीकरण नंबर चार में तो हमारा s का मान बहुत आसानी से निकल जाएगा। ठीक है, रखेंगे हम t का मान समीकरण कौन सी है ये, चौथी। ठीक है, समीकरण चार में रखने पर t का मान जब हमने समीकरण चार में रखा तो हम लिखेंगे s बराबर तीन प्लस t की जगह क्या रखना है, छः। ठीक है, छः, s का मान हमारे पास क्या आया, नौ। ठीक है, यही निकालना था, t का मान छः, s का मान कितना, नौ। नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड पार्ट, इसमें जो दो समीकरण दी गई हैं इनमें नाम रखेंगे समीकरण नंबर एक, इसका नाम दिया हमने समीकरण नंबर दो। ठीक है, अब हमें यहाँ से या तो x का मान निकालना है सबसे पहले या y का निकालना है। हम देखेंगे सिंपल कौन सा है। ठीक है, यहाँ हमने देखा कि इसके आगे तीन है तो हम सिंपल क्या x का मान निकाल लेते हैं, क्या यानी ये उठा लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमने रखा कि समीकरण एक से समीकरण एक उठाई हमने और यहाँ रखा तीन एक्स माइनस के वाई बराबर तीन, यहाँ हमें x का मान निकालना है। ठीक है, तो अब करेंगे तीन एक्स बराबर तीन, ये y उधर किसका हो गया, प्लस का y, x बराबर तीन प्लस y बटे तीन, x का मान हमारा ये आ गया और इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर तीन। ठीक है, अब इस x के मान को हम रखेंगे समीकरण नंबर दो में। ठीक है, लिखेंगे कि x का मान जो जो हम स्टेप करते हैं उसको सब स्टेप को हमने लिखना है कि x का मान समीकरण दो में रखने पर, x का मान समीकरण दो में जब हमने रखा तो हमारा क्या आया, नौ। x की जगह क्या रखना है, तीन प्लस वाई बटे तीन माइनस के तीन वाई बराबर नौ, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, बचा क्या तीन, तीन प्लस वाई माइनस के तीन वाई बराबर में कितना है नौ, तीन तिया कितना हुआ नौ, प्लस में अंदर मल्टीप्लाई हुआ तीन वाई माइनस के तीन वाई बराबर कितना आया नौ। ठीक है, ये माइनस के तीन वाई से प्लस के तीन वाई हुए कैंसिल, बचा क्या यहाँ नौ है यहाँ नौ है, बचा क्या नौ बराबर नौ।
ये क्या हो गया, यहाँ क्या हुआ, यहाँ ना x दिखा ना y दिखा, यानी कि मान किसका निकलना था यहाँ पे, मेन x का मान हमने रखा था इसमें समीकरण में, हमारे पास y का मान आता, लेकिन y तो यहाँ कट ही गया। ठीक है, यहाँ क्या है हमारे पास 9 बराबर 9, गलत तो इन्होंने कुछ नहीं कहा, 9 होता है बराबर 9 के, कथन तो ये बिल्कुल सही है। ठीक है, अगर इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आ जाए जिसमें क्या है कि कोई संख्या दूसरी संख्या के बराबर हो जाए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वहाँ पे जो हल हैं एक्स और वाई के वो अपरिमेय रूप से अनेक हल हैं, यानी अगर हम एक्स की वैल्यू कुछ रखते हैं तो वाई के हमारे पास मान आसानी से निकल सकते हैं, यानी कि बहुत सारे हल हमें इस जो समीकरण है उनके मिलेंगे। ठीक है, लिखेंगे हम यहाँ पे कि ये जो कथन है यह सत्य कथन है, अतः अपरिमित रूप से अनेक हल है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ पार्ट। ठीक है, ये हमारे पास दी हुई है दो समीकरण। बहुत सारे बच्चे क्या हैं, इनके जो पॉइंट्स हैं यानी कि दशमलव में ये सारे दी गए हैं। ठीक है, तो इनको देख के क्या डर जाते हैं कि कैसे सोल्व होगा, ये तो बहुत मुश्किल है। ठीक है, मुश्किल कुछ भी नहीं, पहले हमें जो ये समीकरण हमारे पास दी गई हैं इनको हम सही करके लिखेंगे। ठीक है, तो समीकरण नंबर एक की अगर बात करें, यानी कि इसकी अगर बात करें तो 0.2 है। ठीक है, आपको पता है जो दशमलव है उसको हटाने के लिए पॉइंट की जगह क्या हम एक रख देते हैं और जितना उस पॉइंट के बाद अक्षर होते हैं उनकी जगह हम जीरो लगा देते हैं। ठीक है, अब जैसे ये है, अगर हम इसको सही करके लिखें तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा दो बटे दस। ठीक है, इस दशमलव के स्थान पर हमने एक लगाया और इसके पीछे जितने अक्षर होते हैं उसकी जगह जीरो लगा दी, और साथ में क्या है एक्स। ठीक है, साथ में क्या है एक्स प्लस में ये क्या है 0.3। ठीक है, ये जो तीन है तीन रखा ऊपर और साथ में नीचे क्या लगा दस, और साथ में यह है वाई बराबर एक तीन, और पॉइंट के नाम का क्या रखा हमने एक और पीछे अक्षर है दस। ठीक है, यानी कि एक जीरो। तो ये बन गई हमारी क्या, ये वाली जो समीकरण की इसका हमने ये रूप बना दिया। अब जो हमने नीचे देखा कि इनके नीचे क्या है, द-, दोनों के नीचे क्या है दस है, तो इनको हम लेंगे एलसीएम के रूप में दस, यहाँ क्या बनेगा दो एक्स, दस एकम दस, ऊपर क्या बना तीन वाई बराबर तेरह और नीचे दस, दस से दस हुए कैंसिल, बचा क्या दो एक्स प्लस में तीन वाई बराबर तेरह। ये हमारी आई समीकरण नंबर एक, यानी इसका प्रयोग हमने कर लिया, ये जो ये सोल्व किया हमने ये पहली वाली को किया। ठीक है, अब जो दूसरी वाली है इसको अगर सोल्व करें तो क्या आएगा, जीरो पॉइंट चार है तो इसका मतलब ये बनेगा चार बटे दस। ठीक है, साथ में क्या है एक्स प्लस में ये क्या है जीरो पॉइंट पाँच है, यानी कि पाँच दशमलव के नाम का एक और साथ में पीछे जो अक्षर है उसके नाम की जीरो और साथ में है y बराबर दो पॉइंट तीन, यानी कि दो तीन बटे में क्या आएगा, दशमलव के नाम का एक, पीछे अक्षर के नाम की जीरो, ठीक है। अब इसको सही करेंगे, इनका क्या लिया हमने, एलसीएम लिया, ये आया दस, यहाँ बना दस एकम दस, यानी कि चार एक्स प्लस दस एकम दस एक आया, यानी कि ऊपर से ऊपर वाले को गुणा करते हैं पाँच वाई बराबर में तेईस बटे दस, दस से दस हुए कैंसिल, यहाँ क्या बना चार एक्स प्लस में पाँच वाई बराबर तेईस। ये हमारी आ गई दूसरी समीकरण। अब तक हमने क्या किया, हमने जो हमें ये दिए हुए थे, जो ये डरावने रूप के लग रहे थे हमें, ये दशमलव में जो दिए हुए थे उनको हमने सही करके लिखा, ठीक है। ये हमारी बिल्कुल सिंपल सिंपल समीकरण बन गई। ये हमारी समीकरण पहली और ये हमारी समीकरण दूसरी। अब हम इनको वैसे ही करेंगे जैसे हमने पिछले तीन पार्ट्स किए हैं, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे किसको, समीकरण नंबर एक को। समीकरण नंबर एक को लिखेंगे हम। समीकरण एक का प्रयोग जब हमने किया तो हम यहाँ से किसका मान निकालेंगे, लिखेंगे सबसे पहले कि दो एक्स प्लस में तीन वाई बराबर तेरह। यहाँ से अगर हम निकालें किसका, एक्स का मान, तो क्या आएगा हमारे पास, दो एक्स बराबर तीन वाई उधर लेके गए, तेरह माइनस के तीन वाई। एक्स का मान निकालना है तो एक्स को रखा इधर, तेरह माइनस के तीन वाई, दो इसके साथ गुना में है, इधर आके भाग का हो जाएगा, ये आया, इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर तीन, ठीक है। अब इस x के मान को हम रखेंगे किस में, समीकरण एक का प्रयोग तो हमने कर लिया, समीकरण एक से हमने x का मान निकाला, अब जो x का मान आया उसको समीकरण नंबर दो में रखते हैं, ठीक है। समीकरण नंबर दो हमारी ये है, लिखेंगे हम कि x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो है ये, यानी कि चार एक्स की जगह रखा तेरह माइनस के तीन वाई बटे में क्या है दो, और साथ में क्या है प्लस में पांच वाई बराबर कितना है तेईस, ठीक है, बराबर कितना है तेईस। ये कट जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार, जो दो आया, ये जो दो आया इसको हमने अंदर किया गुना, तेरह दूनी क्या हुआ छब्बीस माइनस के तीन दूनी क्या हुआ छः वाई, ठीक है, और प्लस में क्या है पाँच वाई बराबर कितना हुआ तेईस, ठीक है। माइनस के छः वाई प्लस के पाँच वाई प्लस माइनस कितना हुआ माइनस, यानी यहाँ से क्या बचा माइनस के वाई, ये साथ में क्या है छब्बीस माइनस के वाई बराबर में क्या है तेईस, माइनस के वाई की वैल्यू हमें निकालनी है, छब्बीस को हम इधर लेके गए, तेईस माइनस के छब्बीस, क्या बचा तेईस में से छब्बीस गए माइनस के तीन, क्या आया माइनस के वाई बराबर माइनस के तीन, माइनस से माइनस हुआ कैंसिल, यानी क्या आया वाई का मान क्या आया तीन। अब हमें y का मान तीन कौन सी समीकरण में रखना है, समीकरण नंबर तीन में। क्यों रखना है, क्योंकि यहाँ x का मान हमें बिल्कुल इजीली निकल जाएगा, ठीक है। लिखेंगे हम यहाँ पे कि y बराबर तीन समीकरण तीन में रखने पर, Y का मान तीन हमने समीकरण तीन में रखा, यहाँ क्या आया x बराबर तेरह माइनस के तीन गुणा में y की जगह क्या रखना है तीन बटे में क्या आया दो, ठीक है, ये क्या आया तीन तिया नौ, क्या बना तेरह माइनस के तीन तिया नौ बटे दो, बच के क्या निकला चार बटे दो, दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी x बराबर कितना आया दो, ठीक है, x का मान कितना है हमारे पास दो और y का मान हमारे पास आया तीन, ठीक है, यही निकालनी थी हमें x और y की वैल्यूज। ऐसे करेंगे हम फिफ्थ पार्ट। नेक्स्ट है हमारे पास फिफ्थ पार्ट, इसमें दी हुई हमें दो समीकरण, इनको नाम दिया हमने समीकरण नंबर एक, इसको नाम दिया समीकरण नंबर दो। हमें दिख रहा होगा किसमें किसमें है, वर्गमूल में है, ठीक है। हम क्या घबरा जाते हैं कि वर्गमूल में दिया हल कैसे निकलेगा, लेकिन ये जितना देखने में मुश्किल है उससे ज़्यादा आसान है, ठीक है, उतना ही क्वेश्चन क्या है आसान है। इसमें भी हम क्या करेंगे, समीकरण एक का प्रयोग किया हमने, लिखेंगे कि समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से हम x का मान निकालेंगे। लिखेंगे सबसे पहले समीकरण एक को अंडरूट दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर जीरो, ठीक है, अंडरूट दो एक्स का मान निकालना है, अंडरूट दो एक्स को रखा है ऐसे ही, बराबर से उधर लेके गए किसको, अंडरूट तीन वाई को, माइनस के अंडरूट तीन वाई। अब x का मान निकालना है, अंडरूट दो को भी उधर लेके गए, x बराबर माइनस के अंडरूट तीन बटे में अंडरूट दो वाई, ये हमारी क्या आई समीकरण नंबर तीन, ठीक है, ये हमारी आई समीकरण नंबर तीन। अब हम क्या करेंगे इस समीकरण में, यानी x का मान हम रखेंगे समीकरण नंबर दो के अंदर, लिखेंगे कि x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या है, अंडरूट तीन, x का मान रखना है ना, माइनस के under root three by under root two और साथ में क्या है y माइनस के अंडरूट आठ वाई बराबर क्या है जीरो। अब ये है अंडरूट तीन को अंडरूट तीन से जब हम गुणा करते हैं तो हमारा आता है तीन, ठीक है, यहाँ लिखेंगे माइनस के तीन बटे में अंडरूट दो और साथ में क्या है y अंडरूट एट और साथ में क्या है y बराबर जीरो। यहाँ भी y है, यहाँ भी y है, y हमने ले लिया कॉमन, ठीक है, y हमारा आ गया कॉमन, रखा रहा के अंदर अंडरूट तीन बटे दो माइनस के अंडरूट आठ बराबर जीरो, ठीक है। अब y के साथ ये है, यानी हमें मान किसका निकालना है, y का, y के साथ ये सारा है, इसको अगर हम उधर लेके गए बराबर से, ठीक है, बराबर के इधर क्या है जीरो है, यानी कि y बराबर जीरो बटे में ये सारा क्या आया माइनस के तीन बटे अंडरूट दो और माइनस के अंडरूट आठ। जीरो को किसी भी संख्या से भाग देते हैं तो हमारा जीरो ही आता है, यानी y का मान कितना आ गया हमारा जीरो, ठीक है। Y का मान जीरो हम समीकरण नंबर तीन में रखेंगे, रखेंगे हम कि y बराबर जीरो समीकरण नंबर तीन में रखने पर, समीकरण नंबर तीन ये है, यानी कि x बराबर माइनस के अंडररूट तीन बटे अंडररूट दो, y की जगह क्या है? जीरो। जीरो को किसी भी संख्या से गुणा करते हैं क्या आता है? जीरो आता है, यानी x का मान कितना है हमारे पास? जीरो, y भी जीरो और x भी जीरो। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारे पास सिक्स पार्ट। इसमें हमारे पास दो समीकरण दी गई हैं। अब ये क्या है, भिन्न के रूप में है यानी बटे के रूप में है। सबसे पहले इनको हम सही करके लिखेंगे। ठीक है, सबसे पहले इसको करेंगे सही, इसका क्या करेंगे हम एलसीएम लेके इसको सही करेंगे। ये दो है, ये तीन है, इनका एलसीएम लेंगे यानी क्या आया छः। ठीक है, दो तिये क्या हुआ छः आया, यानी तीन आया, तीन को ऊपर वाले से करते हैं गुणा, तीन तिया नौ एक्स माइनस में तीन दूनी क्या हुआ छः आया यानी दो आया, यानी तीन को दो से भाग के क्या आया दो आया, दो को ऊपर वाले से करते हैं गुणा यानी क्या आया पांच दूनी दस वाई बराबर ये क्या है माइनस के दो। ठीक है, ये क्या बना हमारा नौ एक्स माइनस में दस वाई बराबर छः दूनी क्या आया बारह। ये हमारी बन गई समीकरण नंबर एक। अब हम बात करेंगे इसकी, इसका भी क्या करेंगे हम एलसीएम लेंगे। ये तीन है दो है, इनका एलसीएम क्या है छः आया, तीन दूनी क्या हुआ छः यानी ऊपर आया दो एक्स प्लस दो तिया क्या हुआ छः यानी ऊपर आया तीन वाई बराबर तेरह बटे छः, छः से छः हुए कट, ये हुआ दो एक्स जमा में तीन वाई बराबर में क्या हुआ तेरह। इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर दो। ठीक है, हम समीकरण नंबर दो से ठीक है एक्स का मान अगर निकालें तो हमारा क्या बनेगा समीकरण दो से, ठीक है, समीकरण दो से इस x का मान हमें निकालना है। लिखेंगे हम समीकरण दो को सबसे पहले दो एक्स जमा तीन वाई बराबर कितना है तेरह। X का मान हमें निकालना है, x के साथ क्या है तीन वाई और दो, इन सबको इधर लेके गए। सबसे पहले तीन वाई को उधर लेके जाएंगे। ठीक है, रखा हमने दो एक्स बराबर तेरह माइनस के तीन वाई। ठीक है, x के साथ क्या है दो, दो को उधर लेके गए, x बराबर तेरह माइनस के तीन वाई बटे में क्या हुआ दो, इसको नाम दे दिया हमने समीकरण नंबर तीन। अब इस x का मान हम किस में रखेंगे, ये तो हमने किया का सम-, समीकरण नंबर दो का प्रयोग। अब जो वैल्यू आई उससे यानी कि समीकरण नंबर तीन बन गई वो, यानी x का मान बन गया, तो x का मान हम रखेंगे समीकरण नंबर एक में। ठीक है, दो से निकाला और एक में रखा, या फिर अगर एक से निकालते तो हम दो में रखते। ठीक है, तो अब रखेंगे कि x का मान समीकरण एक में रखने पर, x का मान जब हमने समीकरण एक में रखा तो हमारे पास क्या आया नौ, x की जगह क्या रखना तेरह माइनस के तीन वाई बटे में क्या हुआ दो माइनस के दस वाई बराबर क्या हुआ माइनस के बारह। ठीक है, अब ये क्या है नौ को अंदर किया हमने गुणा, तेरह को अंदर गुणा करेंगे किससे, नौ को से करेंगे तो क्या आएगा एक सौ सत्रह। ठीक है, तेरह को नौ से गुणा किया एक सौ सत्रह माइनस के नौ अठारह नौ तीन सत्ताईस वाई और बटे में क्या है दो।
और साथ में क्या है माइनस के दस वाई बराबर में है माइनस के बारह, ठीक है। अब ये क्या है दो, दस के नीचे क्या लगा दिया, अगर एक लगा दिया और इन दोनों का हमें एलसीएम लेना है, एलसीएम लिया दो, ये तो सारा का सारा एच टी जाएगा, एक सौ सत्रह माइनस के सत्ताईस वाई। अब इस दो को करेंगे इस दस से, दस दूनी क्या हुआ बीस वाई बराबर में माइनस के बारह। अब ये जो दो है ये उधर चला जाता है, यानी कि यहीं लिख देते हैं हम डायरेक्ट दो, ठीक है। अब ये क्या है सत्ताईस वाई, ये क्या है बीस वाई, ये माइनस ये माइनस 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 प्लस निशान किसका आएगा माइनस का, सत्ताईस और बीस कितने होते हैं सैंतालीस वाई, और साथ में क्या है एक सौ सत्रह बराबर बारह दूनी चौबीस, वो भी किसके माइनस के, एक सौ सत्रह उधर गया क्या आया माइनस के सैंतालीस वाई बराबर माइनस के चौबीस, और ये क्या है माइनस का हो जाएगा माइनस के एक सौ सत्रह, ठीक है। ये क्या है माइनस के सैंतालीस वाई बराबर माइनस माइनस प्लस निशान फिर भी किसका आएगा माइनस का, सात और चार ग्यारह, एक दो और एक तीन और एक चार, एक सौ इकतालीस, ठीक है। ये माइनस से माइनस हुए कैंसिल, ठीक है। संताल वाई बराबर एक सौ इकतालीस बटे में सैंतालीस, सैंतालीस तो ये कितना एक सौ इकतालीस, यानी y बराबर कितना है हमारे पास तीन, ठीक है। अब इस y बराबर तीन का मान हम समीकरण नंबर किस में रखेंगे, तीन में रखेंगे, ठीक है। हम करेंगे यहाँ पे सॉल्व इसको, x बराबर कितना है तेरह माइनस के तीन वाई बटे में क्या है दो है, y की जगह क्या रखना है हमें तीन रखना है, लिख देंगे हम यहीं पे डायरेक्ट जगह की शॉर्टेज के कारण। X बराबर तेरह माइनस के तीन तिया नौ बटे दो, x बराबर तेरह में से नौ गए कितना होता है चार बटे दो, दो दूनी क्या हुआ चार, x का मान क्या है हमारे पास दो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.